तो Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? I hope बहुत बढ़िया होंगे। चलो बहुत अच्छी बात है। तो देखो मैं आज आप लोगों को बताऊंगा अच्छे से मतलब कौन कैसे पकड़ते हैं। देखो सबका एक स्टाइल अलग अलग होता है, लड़कियों का अलग होता है, आ, मतलब मेहंदी का कौन पकड़ने का स्टाइल लड़कों का अलग होता है। तो हमारा थोड़ा सा अलग है। हम ना जैसे हमारे फोर फिंगर्स है, फाइव फिंगर्स, तो इसको सेंटर में रख के हम लोग मेहंदी का कौन चला। देखो इस तरीके से अगर हम पेन की तरह पकड़ेंगे तो देखो हमारी एक्चुअली ये तो मुझे थोड़ा सा एक्सपीरियंस ज़्यादा है दस पंद्रह साल का। तो एक्चुअली क्या है कि मैं इतनी सफाई से बना रहा हूँ क्योंकि इस तरीके से, बट अगर इजीली आप नॉर्मल तरीके से बनाओगे तो आप लोगों से ये इस तरीके से बहुत मुश्किल है कि आप लोग ऐसे बना पाओ। तो वो चीज़ बताऊंगा कि अच्छे से कौन कैसे पकड़ते हैं। सबसे पहले सबसे पहले क्या बोलते हैं कि इस तरीके से अगर हम कौन पकड़ेंगे तो हमारे हाथों में फिनिशिंग बहुत मुश्किल है कि आ पाए, और मेन होती है मेहंदी में क्या फिनिशिंग। तो देखिए इस तरीके से मेरे तो बस की नहीं है, मैं पेन की तरह पकड़ कर चलाऊँ क्योंकि हमारी शुरू से जो हम लोगों ने मेहंदी सीखी है तो मैं आप लोगों को इस तरीके से शेयर कर रहा हूँ। तो ये देख, तो देखो पेन की तरह मैं पहले दो चार डिजाइन इस तरीके से बना के दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरे से तो एक्चुअली बहुत मुश्किल है मैं बना सकता हूँ। शायद काफ़ी लड़कियाँ हैं जो इस तरीके से ईजिली से बना लेते हैं क्योंकि उनको एक्चुअली जब जब वो किसी से सीखते नहीं हैं तो उनको पता ही नहीं होता कि कौन कैसे पकड़ते हैं। बट जो मैं आपको तरीका बताऊंगा ना वो हंड्रेड परसेंट आप एक या दो दिन ट्राई करोगे ना, श्योर बोल रहा हूँ तीसरे दिन आपको आदत सी पड़ जाएगी। और उसके बाद आप अगर जिस तरीके से हम लगाते हैं आप लगाओगे, मैं चैलेंज देता हूँ आप बहुत ही जल्दी मेहंदी में फिनिशिंग लाना शुरू कर दोगे और बहुत जल्दी आप लोग सीख जाओगे। क्योंकि सबसे पहले देखो ये हमारा होता पाम, तो देखो मैंने कौन रख ली step by one one step, ठीक है। और उसके बाद ये एक मिनट ही निकल गई, एक्चुअली ज़्यादा भर गई, कोई बात नहीं। तो देखिए अब हम ये दो फिंगर्स ना नीचे की तरफ लेंगे, ये देखिए इसको सेंटर में ले लिया, अब ये मतलब एकदम स्ट्रेट, और उसके बाद में जैसे दो फिंगर ऊपर और दो फिंगर नीचे, ठीक है। अब दोबारा बताता हूँ स्टेप वन। देखो सबसे पहले कौन हमको एकदम यहाँ रखते हैं हाथ पर, ये रखने के बाद उसके बाद क्या करते हैं हम लोग इसको दो, देखिए अब मैं देख कौन कहाँ लेके जा रहा हूँ उसको ध्यान से देखना, ये ठीक है। वन सेकेंड, ये देखो वन सेकेंड, ये रख ली यहाँ पर, उसके बाद में ऐसे, ये बहुत ही ईजी तरीका है कौन पकड़ने का। तो इस तरीके से मैं अगेन एंड अगेन बता रहा हूँ, आप लोग ध्यान से देखते रहना। ये मैंने यहाँ पर सेंटर में पकड़ लिया इस तरीके से, और ये मैंने देखो चलाना शुरू करूँगा मैं भी बता। तो इसी तरीके से देखिए ये, ये इस तरीके से ऐसे पकड़ लिया मैंने। अब इसको हम लोग ऐसे करके चलाएंगे। और मेन चीज़, हाँ देखो कभी भी सिंगल हाथ से देखो कभी भी सिंगल हाथ से मेहंदी, मतलब एक एक हाथ से मेहंदी मत चलाना, नीचे हैंड का सपोर्ट लेके और एक इस तरीके से पकड़ के चलाओगे तो बहुत ही जल्दी से आप लोगों की फिनिशिंग आ जाएगी। तो ये देखिए, ये देखो कितने अच्छे से स्ट्रेट लाइनिंग खींच रही है। तो देखो उसमें इसमें फ़र्क है, फ़र्क वो भी ठीक लग रही है, बट उससे आपकी जल्दी फिनिशिंग नहीं आ पाएगी। एक्चुअली जो या तो आप लोगों को दस पंद्रह आठ दस साल का या पाँच साल का एक्सपीरियंस होगा तो आप उस तरीके से बना लोगे ना, तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने बिगनर्स के लिए बता रहा हूँ, और जिसको दिक्कत आ रही है मेहंदी के सर हमारे हाथों में फिनिशिंग नहीं आ रही, फिनिशिंग नहीं आ रही है, तो उनके लिए मैंने ये स्पेशली वीडियो बनाई है क्योंकि फिनिशिंग कैसे आती है अभी मैं इस पर बना के दिखाऊँगा आप लोगों को। तो देखिए दोबारा इस तरीके से तभी फिनिशिंग आएगी जब आप अच्छे से कौन पकड़ना सीखोगे। तो ये देखिए, ये हमारा डे वन मान लो, क्लास वन मान लो, या कुछ भी मान लो आज का दिन, तो मैं स्पेशली आप लोगों को वीडियो शेयर कर रहा हूँ। तो ये देखिए अभी मैं पेन से भी बना के दिखाऊंगा आप लोगों को कैसे चलाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से, देखो मैंने ऊपर एक हाथ से बनाया था पेन की तरह, और ये देखिए इस तरीके से देखो कितने अच्छे से एकदम सफाई से, और मैंने नीचे हाथ का पूरा सपोर्ट ले रखा है, उसके बाद बन पा रहा है इतने अच्छे से, दोनों हाथ अच्छे से हमारे यूज हो रहे हैं। तो देखिए ये देखिए इस तरीके से आप लोगों को चलाना है और नीचे सपोर्ट हाथ का लेना है। तो बस यही कहना चाहता हूँ, ये बेस्ट स्टेप है, बेस्ट मेहंदी कोन पकड़ने का बहुत अच्छा सा तरीका है। तो आप लोगों को इस तरीके से कोन पकड़ोगे तो I hope आप लोग बहुत ही जल्दी एक्सपर्ट हो जाओगे। तो देखिए इस देखो पेन से मैं बनाता हूँ अभी आपको, देखो ये हम पेन ऐसे पकड़ते हैं, ये मेरा स्टाइल सबका अलग अलग होता है यूके मेहंदी आर्टिस्ट। चलो मैंने यही छोड़ देता हूँ, ठीक है। देखो मैं लाइनिंग खींचता हूँ, एक दो, पेन से तो हम लोग कुछ भी बना सकते हैं, ड्राइंग भी अच्छे से कर सकते हैं, क्योंकि जिसका ड्राइंग अच्छा है वो पेन से तो कुछ भी बना सकता है, बट पेन मेहंदी से बताऊंगा मैं आज आप लोगों को। देखो मैं यही बार बार कहना चाहता हूँ आप लोगों को कि सबसे पहले अगर आप अच्छे से कौन पकड़ना सीख जाओगे उसके बाद में ऑटोमेटिक आप लोगों के हाथ में फिनिशिंग आ जाएगी। तो आज का मोटिवेशन यही है, इसी वीडियो को बार बार देखोगे और यही स्टाइल है जैसे मैंने आपको शुरू से बता रहा हूँ, तो इस तरीके से ही आप लोगों को कौन पकड़नी है और बनाना है। तो ये मैंने सेंटर में रख ली और नीचे हाथ का सपोर्ट ले लिया, दो फिंगर्स हमारे ऊपर आ गए, थंब सबसे ऊपर हो गया और दो फिंगर्स मिडिल वाली दोनों जो नीचे वाली हैं वो हमारे नीचे आगे आगे की तरफ आ जाती है, ये ऊपर है। तो इस तरीके से ही आप लोगों को वीडियो I mean mehndi कौन मतलब सीखनी है, कौन बना, कौन पकड़ना, आ, कौन मतलब पकड़ना है आप लोगों को, तो इसी तरीके से पकड़ना है कौन, जैसे मैंने बताया दो फिंगर्स ऊपर और नीचे एकदम स्ट्रेट और हैंड का सपोर्ट लेके, ठीक है। तो I hope आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो thank you for watching this video. और देखो अब मैं पूरा इसको हाथ बनाने जा रहा हूँ, तो इस तरीके से बनाना है आपको। चलो ठीक है बता दो।